हाय दोस्तों, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी जलेबी। जलेबी खाने में बहुत टेस्टी होता है और आसानी से घर में ही बना सकते हैं। दोस्तों, एक रिक्वेस्ट, वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and subscribe कर दीजिएगा। मैं हर रोज़ आप लोगों के लिए नई नई वीडियो लाती रहूँगी। चलिए देखते हैं कैसे बनाएँ जलेबी। ये अढ़ाई सौ ग्राम मैदा है, तीन सौ ग्राम शक्कर है, एक चुटकी केसर लगेगा, केसर, रिफाइन ऑयल लगेगा तलने के लिए, पानी, एक चम्मच घी चाहिए, एक चम्मच दही चाहिए, दो चुटकी नमक, एक चौथाई चम्मच कलर, जलेबी कलर चाहिए और एक छोटा सा नींबू का टुकड़ा। अब मैं एक बड़ा कटोरी में मैदा को डाल दूँगी। मैदा मैं पहले ही चाल के रखी हूँ इसमें। अब मैं नमक दूँगी ज़रा सी। नमक डालने के बाद एक चम्मच घी डाल दूँगी। ये देसी घी है, आप चाहे तो रिफाइन ऑयल के यूज़ के बिना भी आप घी से भी जलेबी तल सकते हैं। अब मैं इसमें दही डाल दूँगी, दे के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके अब मैं थोड़ा-थोड़ा पानी देते हुए बैटर को फाइन एकदम बैटर तैयार करूँगी। देखिए दोस्तों, ऐसे जलेबी घर में आसानी से बन जाएगा और खाने में भी एकदम दुकान जैसा ही टेस्ट लगेगा। बहुत अच्छे से बैटर को थोड़ा-थोड़ा पानी देते हुए तैयार कर लेना है। देखिए दोस्तों, ऐसे ही बैटर को तैयार करना है। ऐसे ही ज़्यादा पतला नहीं होगा, ऐसे गाढ़ा गाढ़ा ही होगा, क्योंकि मैं अब ढक के इसको बारह घंटे के लिए रख दूँगी। रसोई के कोई भी कोना में किचन के आप रख सकते हो, वहाँ गर्म रहता है, ऐसे ही रख देना है। तब ये फ्रॉम में जलेबी करने के एकदम बैटर तैयार हो जाएगा। देखिए कितना फूल गया है, ऐसे ही बैटर होना चाहिए। अब मैं इसको अच्छे से बैटर को मिक्स कर लूँगी। मैं कल ही इसका बैटर तैयार करके रखी थी। देखिए ऐसे ही बैटर को तैयार कर लेना है बहुत अच्छे से। अब मैं इसमें कलर दे दूँगी, ये जलेबी कलर है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है।
बहुत अच्छे से ऐसे देखिए दोस्तों कैसे फूल गया है। देखिए ऐसे ही होना चाहिए, ज़्यादा पतला हो जाए तो जलेबी अच्छा नहीं बनता है। अब मैं इसको ढक के थोड़ा देर के लिए रखूँगी, इधर चाशनी में बना लूँगी। एक कढ़ाई में मैं शक्कर डाल दी हूँ। शक्कर मैं यहाँ 300 ग्राम यूज़ की हूँ, उसी लिए डेढ़ सौ एम एल पानी डाल रही हूँ। हम लोग चाच, चाशनी ज़रा सी, मीठा ज़रा सी कम खाते हैं, इसीलिए मैं 300 ग्राम यूज़ कर रही हूँ। आप लोग ज़्यादा ज़्यादा खाते हो तो 400 ग्राम भी आप शक्कर यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें नींबू का टुकड़ा भी दे दी हूँ, तब ये कैरेमल फॉर्म नहीं बनेगा, गाढ़ा एकदम चिपचिपा नहीं होगा। देखिए अब मैं इसमें केसर डाल दूँगी। डाल के चा, चाशनी को अच्छे से हाई फ्लेम में इसको पकाना है चलाते हुए। देखिए दोस्तों, ऐसे चाशनी ज़्यादा एक तार का भी नहीं होगा, ज़रा सी चिपचिपा हो जाए तो तैयार हो जाएगा। इसको ऐसे चलाते हुए हाई फ्लेम में मैं पका लूँगी। देखिए इसे चिपचिपा होने से ही ज़रा सी हो जाता है, चाशनी ज़्यादा गाढ़ा नहीं लगता है जलेबी में। अब मैं गैस को बंद कर दूँगी और चाशनी को ठंडा होने के लिए रख दूँगी और नींबू का जो टुकड़ा दी थी उसको निकाल लूँगी। देखिए दोस्तों, अब मैं एक पैन बैठाई हूँ, ऐसे ही पैन में ही जलेबी बनता है अच्छा। अब तेल गरम करने दी हूँ, मैं रिफाइन ऑयल गरम करने दी हूँ। देखिए ऐसे अब मैं एक जो मिल्क आता है रोज घर में यही पैकेट ली हूँ, उसे आसानी से बन जाएगा। देखिए इसका मुंह मोड़ देने से अब मैं एक गिलास में बिठा दी हूँ दे के। अब जो खाने का सोडा मैं रखी थी उसको डाल दूँगी। डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए कैसे और फूल रहा है बैटर, ऐसा ही होना चाहिए। बहुत अच्छे से मिक्स करके कर लेना है। देखिए कैसे चम्मच से ये गिर जा रहा है बैटर, ऐसे एकदम फॉर्म में आ गया है। अब मैं थोड़ा-थोड़ा चम्मच के सहायता से इसमें दे दूँगी।
देखिए, ऐसे ही दे के इसका पैकेट पूरा भर लेना है। देखिए दोस्तों, मैं इसको इसमें बैटर दे के तैयार कर ली हूँ। अब मैं इसका प्लास, दूध का पैकेट का मुंह मोड़ दूँगी। दो के, दे के अब मैं एक रबर बैंड के सहायता से इसका ऐसे मोड़ दूँगी, बंद कर दूँगी इसका मुंह। देखिए, ऐसे करके तैयार कर लेना है। आप चाहे तो बोतल में भी जलेबी बना सकते हैं ऐसे। इसका मुंह ज़रा सी छेदा कर दीजिए, दे के ऐसे करके आप बना सकते हैं। मैं, मेरा ये पैकेट में ही आसानी लगता है, इसीलिए मैं पैकेट के पैकेट में ही कर लूँगी। देखिए, अब मैं उसका मुंह ज़रा सी कट कर दी हूँ। ऑयल मेरा ज़्यादा गर्म भी नहीं रहेगा और खूब कम गर्म भी नहीं रहेगा। अब मैं ऐसे ही घुमाते हुए जलेबी को तैयार कर लूँगी। देखिए दोस्तों, ऐसे ही हल्का हाथों से ऐसे घुमाते रहना है। आसानी से बन जाता है जलेबी। आप लोग भी घर में बनाइए, बनाकर खाइए। देखिए, से आसानी से बन के तैयार हो जाएगा। मैं इसको ज़रा सी साइड कर रही हूँ, इधर और एक तो दे सकूँगी। इसको लो से ज़रा सी गैस ज़ोर रहेगा तभी हो जाएगा, ज़्यादा गैस बहुत ज़ोर नहीं रहेगा। ऐसे ही देखिए, अब मैं उलट पुलट के इसको दोनों तरफ से हल्का हाथों से को उलटना है, नरम होता है पहले। देखिए दोस्तों, मेरा जलेबी पक के तैयार हो गया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। देखिए, अब मैं इसका एक्स्ट्रा ऑयल ऐसे झाड़ के निकाल लूँगी। अब जो चाशनी गुनगुना रहना चाहिए, चाशनी एकदम ठंडा नहीं हो जाना चाहिए। देखिए, अब मैं इसमें डुबो दूँगी। डुबो के फिर से मैं दूसरा सेम प्रोसेस में तैयार कर लूँगी। देखिए दोस्तों, इसको उलट देना है। देखिए, मेरा फिर से जलेबी पक के तैयार हो गया है। इसको मैं ऑयल से निकाल लूँगी। निकाल के इसका एक्स्ट्रा ऑयल अच्छे से झाड़ लूँगी ऐसे। बहुत अच्छे से ऑयल झाड़ लेना है।
लेके अब चाशनी में डुबो दूँगी। एक मिनट के लिए चाशनी में डुबोना है, ज़्यादा देर नहीं रहना चाहिए। देखिए, दोनों तरफ़ से उलट पुलट के चाशनी में डुबो के एक मिनट रखने से ही हो जाएगा। ये जलेबी देखने में जितना सुंदर है, खाने में भी उतना टेस्टी लगता है। देखिए मेरा एक मिनट हो गया है चाशनी में डूबे हुए। अब मैं जलेबी को निकाल लूँगी। रस को ज़रा सी चाशनी को झाड़ दूँगी ऐसे। ज़रा सी झाड़ लेना है लेके अब जलेबी को निकाल लूँगी। देखिए दोस्तों, फिर से मैं सेम प्रोसेस में फिर से तैयार करूँगी। देखिए दोस्तों, मेरा जलेबी बन के तैयार हो गया है। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और कैसा बना है मेरे कमेंट सेक्शन में बताना नहीं भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।